तो हेलो दोस्तों, welcome back. मैं हूं दीपक और आप लोगों का स्वागत है हमारे technical Dk Sahu YouTube channel में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यदि आपके computer या फिर laptop में जो वाईफाई नेटवर्क शो नहीं हो रहा है, अपने computer में वाईफाई नेटवर्क से आप connect नहीं कर पा रहे हैं, तो उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे उसके बारे में। दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कर दीजिएगा ताकि इस प्रकार के वीडियो की जानकारी आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले दोस्तों अपने computer पर laptop के जो है डेस्कटॉप आइकन में यानी कि डेस्कटॉप में इस प्रकार से आ जाना है। अब यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको राइट क्लिक करना है, क्योंकि हमारे पास देखिए नेटवर्क का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर टास्क बार में आकर राइट क्लिक करना है, यहाँ पर जाना है टास्क बार सेटिंग में। जाने के बाद इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। आपको यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर टर्न सिस्टम आइकन्स ऑन और ऑफ करके ऑप्शन है, इस पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको नेटवर्क का ऑप्शन मिल जाएगा। तो ये नेटवर्क का ऑप्शन ऑफ है, इसको ऑन कर देते हैं। करने के बाद यहाँ पर देखिए हमारा जो है नेटवर्क का ऑप्शन तो आ चुका है, बाकी हमारे पास अभी भी WiFi connect का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो है सर्च बार में जाना है। यहाँ पर आपको जो है कंट्रोल पैनल अपने computer या laptop में सर्च कर देना है। कंट्रोल पैनल आपको सर्च करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपके सामने में आने वाला है। यहाँ पर कैटेगरी में जाना है और यहाँ पर स्मॉल पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से जो है इंटरफेस आपके सामने में आ जाएगा। यहाँ पर आपको नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर में जाना है। उसके बाद यहाँ पर चेंज एडेप्टर का जो है ऑप्शन है, इस पर आपको जाना है। जाने के बाद यहाँ पर देखिए हमारा वाईफाई जो है ड्राइवर यहाँ पर दिखाई दे रहा है, बाकी ये जो है डिसेबल है जैसे कि आप देख सकते हैं। इसको आपको राइट क्लिक करना है और इनेबल कर लेना है। यदि आपके में पहले से इनेबल है तो आपको उसको डिसेबल करके दोबारा इनेबल कर लेना है। जैसे यहाँ पर आपका इनेबल रहेगा, इसको डिसेबल कर लेना है। डिसेबल करने के बाद फिर से इसको इनेबल कर लेना है कुछ इस प्रकार से, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर आना है और यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ पर जाना है। प्रॉपर्टीज़ पर जाने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपके सामने आने वाला है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आपके computer में रहेगा वो सब चीज़ इस प्रकार से सेटिंग रहने वाला है। इसको आप मैच कर लेना। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों कॉन्फ़िगरेशन का एक ऑप्शन है, यहाँ पर जाएंगे। जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर पावर मैनेजमेंट का एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है allow the computer turn off this device to save power, यानी कि जब भी आपके computer में पावर सेविंग का कुछ रहेगा तो यहाँ पर ऑटोमेटिक इसको जो है ऑफ कर दिया जाएगा, इस जो एडेप्टर है, जो भी अपना वाईफाई एडेप्टर है उसको। तो इसको आपको क्या करना है, इसको आपको अनचेक करके यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है, क्योंकि भैया हमें तो हमेशा वाईफाई से connect रहना है अपने computer या फिर laptop में, ठीक है। अब ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अब आपको क्या करना है, फिर से इसी में आपको राइट क्लिक करना है। यहाँ पर जो है डायग्नोस करके एक ऑप्शन है, इस पर आपको जाना है। इस पर आपको क्लिक करना है तो ऑटोमेटिक डिटेक्टिंग प्रॉब्लम का एक ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा, रिसॉल्विंग प्रॉब्लम का यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से कुछ समय लगेगा, लेकिन आपका जो भी प्रॉब्लम रहेगा यहाँ से भी सॉल्व हो सकता है। हमारा दूसरा जो है इसको जो है ठीक करने का ऑप्शन क्या है मैं आपको बताता हूँ। फिर से आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल में जाना है। कंट्रोल पैनल में जाने के बाद दोस्तों फिर से यहाँ पर आपको जो स्मॉल आइकन करके आ जाना है। यहाँ पर इंटरनेट ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा।
इस पर आपको जाना है। जाने के बाद कुछ इस प्रकार से आपके सामने में ऑप्शन रहेगा। अब यहाँ पर आपको जो एडवांस में जाना है। एडवांस में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर रिस्टोर एडवांस सेटिंग का जो है ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। देन उसके बाद यहाँ पर रीसेट का ऑप्शन है, इस पर आपको जो है क्या करना है, इसको रीसेट पर क्लिक कर देना है और ऑटोमेटिक जितना भी रहेगा वो सब यहाँ पर रीसेट हो जाएगा, डिफ़ॉल्ट रूप से जो रहेगा वो हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो ऑप्शन आपने कर लिया, अब उसके बाद आपसे फिर से जो है आपको पूरा बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको फिर से यहाँ पर जो है सर्च बार में आपको सर्च करना है डिवाइस मैनेजर। डिवाइस मैनेजर यहाँ पर हम सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपके सामने इंटरफेस आने वाला है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको जो है एक नेटवर्क एडेप्टर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इसमें एक छोटा सा आइकन बना है एरो का, इस पर आपको क्लिक करेंगे तो बहुत सारे ऑप्शन खुलकर आ जाने वाला है। अब यहाँ पर देखिए आपका जो वायरलेस का जो है एडेप्टर है वो लगा हुआ है। अब इसको आपको क्या करना है, यहाँ पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद अपडेट ड्राइवर पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर देखिए browse my computer for driver ऐसा करके आपको जाना है। इस पर यहाँ पर लेट मी पिक ऐसा करके लिखा है, इस पर आपको जाना है। यहाँ पर आपको दो ठो ड्राइवर दिखाई देगा, तो दोनों को सेलेक्ट करके आपको देख लेना है बारी बारी से। जैसे अपना फर्स्ट इसको सेलेक्ट करके देखेंगे तो यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और इंस्टॉल कर लेंगे। अगर इसमें नहीं हो पाएगा तो आप जो है सेकेंड वाले को जो है ट्राई कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से दोनों ही ऑप्शन को आपको ट्राई कर लेना है। और यहाँ पर हमारा हो चुका है सक्सेसफुली। तो इस पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा फ़िलहाल तो वाईफाई का जो है ऑप्शन यहाँ पर आ चुका है और ये नहीं हो पाता है तो आप दोस्तों आपको क्या करना है, फिर से इसको जो है कट कर देना है। यहाँ का प्रॉब्लम तो हमारा सॉल्व हो चुका है। अब एक चीज़ और कर लेना है, जैसे कि आप यहाँ पर टास्क बार में फिर से आएंगे। टास्क बार में आपको यहाँ पर देखिए टास्क मैनेजर का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर जाने वाले हैं। जाने के बाद यहाँ पर सर्विस का ऑप्शन है, सर्विस के ऑप्शन पर आएंगे, यहाँ पर ओपन सर्विस पर क्लिक करेंगे। जैसे ओपन सर्विस पर क्लिक करेंगे इस प्रकार से आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको जो है वी लाइन का एक ऑप्शन मिलेगा जो कि आपको सबसे नीचे में मिलने वाला है। तो यहाँ पर हम वी लाइन का एक ऑप्शन देख लेते हैं। यहीं पर जैसे वाईफाई का एक ऑप्शन है, इसको आपको जो है देख लेना है। और एक और ऑप्शन है इसी में, ये वाला ऑप्शन है, इसको आपको रनिंग करना है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको स्टार्ट रिस्टार्ट पर आपको क्लिक कर देना है। रिस्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो ये दोबारा से रिस्टार्ट हो जाएगा। इसको आपको एक बार राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ पर जाकर जो है इसको ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेना है और इसको स्टार्ट पर क्लिक कर देना है, स्टॉप नहीं करना है, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पर एक और ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जो कि है वाईफाई का। तो यहाँ पर वाईफाई पर जाएंगे, इसको आपको राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टीज़ पर जाना है और यहाँ से इसको जो है मैनुअल है उसको ऑटोमेटिक जो है करके ऑटोमेटिक करके इसको जो है स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। तो कुछ इस प्रकार से जो है इसको स्टार्ट कर लेना और अप्लाई पर क्लिक करके देन ओके पर क्लिक कर देना है। तो ये दो सेटिंग यहाँ से आपको कर लेना है। अब उसके बाद दोस्तों ये सब चीज़ होने के बाद आपको फिर से क्या करना है, अपने computer में बैक आ जाना है। अब यहाँ पर आपको जो है सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सेटिंग के ऑप्शन में जाना है, यहाँ पर नेटवर्क एंड इंटरनेट के ऑप्शन पर जाना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको जो है नेटवर्क रीसेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जो है रीसेट नाउ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको जो है रीसेट कर देना है अपने नेटवर्क को। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये कुछ रीसेट हो चुका है। अब रीसेट होने के बाद दोस्तों फिर भी आपका जो है नेटवर्क का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है यहाँ से, तो आपको क्या करना है, आपको दोबारा से जो है अपने computer में कोई भी ब्राउज़र है उस ब्राउज़र में या फिर अपने मोबाइल में कहीं पर भी आप जाकर जो है उसका जो है नेटवर्क का जो है ड्राइवर डाउनलोड करके दोबारा इंस्टॉल कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपना जो है वाईफाई का जो भी ड्राइवर रहेगा उसको आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। अनइंस्टॉल करने के बाद ही आप दोबारा जो है इसको इंस्टॉल कर लेंगे। तो इस प्रकार से गूगल क्रोम ब्राउज़र में आ जाना है, यहाँ पर जो है ड्राइवर डाउनलोड करना है। तो अपने जो laptop या computer का जो भी मॉडल रहेगा उसको आपको यहाँ पर लिख देना है। तो जैसे अपन यहाँ पर लिखते हैं wifi, wifi driver download download, ठीक है। तो इस प्रकार से डाउनलोड आपको कर लेना है अपने computer का जो भी मॉडल रहेगा। जैसे अपन लिख देते हैं एच पी चार सौ कितना है अपना चार सौ पचास है, ठीक है। तो इसको आपको डाउनलोड कर लेना है और इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको कुछ स्टेप कंप्लीट करने पड़ेंगे और आप जो है अपने computer में या फिर laptop में जो है प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद भी यदि नहीं हो पाता है तो हमें जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, हम आपकी जो है पूरी कोशिश करेंगे मदद करने की। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।